Good morning and welcome back to our channel student. तो आज हम लोग करने वाले हैं क्लास एट का model paper Science का, ठीक है। जैसे कि मैंने पहले भी बताया है कि ये model paper आप लोग ज़रूर पढ़िए, क्योंकि इस model paper से ये क्योंकि ऑफिशियल jac का model paper है और इस model paper से थर्टी फोर्टी परसेंट क्वेश्चन जो है वो आपके एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। और एग्ज़ाम आप लोग का बहुत जल्द आने वाला है, तो इसीलिए तैयारी थोड़ा बढ़िया से करें। साथ ही <clears throat> आप लोग हिंदी और साइंस और इंग्लिश ये सब का भी model paper ऑलरेडी अपलोड हो चुका है। तो क्लास एट का एक model paper मतलब एक प्लेलिस्ट होगा model paper के नाम से, उसमें आप देख सकते हैं, या फिर एंड वीडियो ख़त्म होगा तो आपको यहाँ पे एट क्लास का model paper का पूरा वीडियो शो हो जाएगा, आप यहाँ से भी देख सकते हैं। तो चलिए हम लोग देखते हैं कि साइंस में कैसा कैसा क्वेश्चन पूछा गया है, उसको देख लेते हैं। तो चलिए सबसे पहले आप लोग जो है पेन कॉपी भी निकाल करके मिलाइएगा कि आप लोगों का कितना क्वेश्चन सही होता है, आप लोगों को पहले से कितना क्वेश्चन पता था, और कमेंट करके बताइएगा कि आप लोगों का फिफ्टी में कितना क्वेश्चन सही हुआ है, ठीक है। तो चलिए फिर हम लोग देखते हैं कि कितना आप लोगों का सही होता है और क्या-क्या क्वेश्चन पूछा गया है। तो पहला क्वेश्चन है, भारत में प्रोजेक्ट टाइगर शुरू किया गया। तो भारत में प्रोजेक्ट टाइगर कब शुरू किया गया? तो ये उन्नीस सौ बहत्तर से उन्नीस सौ तिहत्तर में शुरू किया गया है, ठीक है। <clears throat> ये सबसे इजी क्वेश्चन कि सर्वप्रथम कोशिका की खोज किसने की? तो रॉबर्ट हुक ने की, तो ए नंबर ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। तो और वीडियो अच्छा लगेगा लग रहा है तो आप वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें, तभी आप लोगों को इस तरह का इन्फॉर्मेटिव इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का वीडियो आप लोगों को मिल पाएगा, ठीक है। और आप लोगों का कोई ग्रुप है तो उसमें शेयर कर दीजिए इस वीडियो को, ताकि आप लोग के दोस्त लोगों को भी थोड़ा हेल्प मिल जाए। अब क्वेश्चन थर्ड पूछा गया है कि एक मुलायम धातु जिसे चाकू से काटा जा सकता है, ये भी सबसे सिंपल क्वेश्चन है। चाकू से क्या काटा जा सकता है? तो सोडियम को काटा जा सकता है। उसके बाद निम्नलिखित में से कौन सी ऐसी धातु है जिसके विद्युत लेपन के द्वारा किसी वस्तु की चमक को बढ़ाया जा सकता है? तो ये है आपका क्रोमियम, है ना। क्रोमियम को विद्युत लेपन करने से वो और ज़्यादा चमकता है। उसके बाद पांचवा नंबर क्वेश्चन, संचरणीय रोग का सबसे मुख्य कारक कौन है? संचरणीय रोग यानी कि एक चीज़ से दूसरे चीज़ में फैलना, ठीक है। किसी एक चीज़ जैसे मक्खी जो होती है, मक्खी अपने साथ बीमारी को लेकर के आती है, तो उसके साथ वो रोग चलता है और फिर वो मक्खी से आदमी में फैल जाता है, ठीक है। तो पांचवा नंबर जो है तो घरेलू मक्खी ही देखिए आपका संचरणीय रोग का मुख्य कारक है। उसके बाद इसीलिए कहा जाता है कि खाना को हम लोग को ढक करके रखना चाहिए, क्योंकि मक्खियाँ अक्सर खाने पे ही बैठती है और हम लोग खाना को खा के बीमार हो जाते हैं। छठा नंबर क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा जंतु जरायुज है? तो जरायुज जो है वो आपका मनुष्य है, ठीक है। सेवन नंबर क्वेश्चन कि शुष्क मौसम में बालों में कंघी करने पर वह बिखर जाता है, इसके लिए कौन सा बल उत्तरदायी है? तो इसके लिए आपका स्थिर, स्थिर विद्युत बल है, ठीक है, स्थिर विद्युत बल। अब एट नंबर क्वेश्चन देखिए कि निम्नांकित में से किस ईंधन का उष्मीय मान सबसे अधिक होगा? तो किस ईंधन का उष्मीय मान सबसे अधिक होता है? तो वो होता है हाइड्रोजन, ठीक है।
उसके बाद इनमें से कौन सा गुणसूत्र, हाँ यहाँ पे एक चीज़ थोड़ा सा कन्फ्यूज़न है, एलपीजी का भी उसमें मान अधिक होता है, ठीक है। तो आप इसको वेरीफाई करके कमेंट करके बताइएगा कि आपके अनुसार से एलपीजी सही है या हाइड्रोजन, बुक में थोड़ा सा मिला लीजिएगा। उसके बाद इनमें से कौन सा गुणसूत्र शिशु के लिंग निर्धारण, लिंग का निर्धारण करता है? तो शिशु के लिंग निर्धारण में देखिए एक्स वाई और एक्स एक्स दोनों होता है, ठीक है। तो हाँ, इनमें से कौन सा गुणसूत्र शिशु के नर लिंग का निर्धारण करता है, ठीक है। तो नर लिंग का बात किया गया था, तो इसीलिए हम लोगों का जो आंसर होगा एक्स वाई। जैसे कि अगर एक्स एक्स होता है तो वो कौन होती है, मतलब स्त्री होगी, लड़की होगी, लड़की का जन्म होता है। अगर एक्स वाई होगा, गुणसूत्र एक्स वाई होगा तो नर यानी कि लड़का का जन्म होगा। यह चीज़ को याद रखिए। तो नर का लिंग निर्धारण एक्स वाई से होता है और स्त्री का पूछा जाए तो एक्स एक्स से होगा, ठीक है। उसके बाद दसवां नंबर क्वेश्चन, मानव नेत्र में वस्तु का प्रतिबिंब किस भाग पर बनता है? तो ये सबसे सिंपल, मानव नेत्र में वस्तु, मानव नेत्र में वस्तु का प्रतिबिंब जो है रेटिना पे बनता है, ठीक है। रेटिना और इसको हिंदी में दृष्टि पटल भी बोलते हैं, तो दृष्टि पटल भी याद रखिएगा, ठीक है, दृष्टि पटल। चलिए उसके बाद ग्यारह नंबर क्वेश्चन है कि खरीफ फसल का उदाहरण। तो खरीफ फसल ये भी सिंपल क्वेश्चन है, खरीफ फसल में धान आ जाएगा आपका। फिर सौर परिवार में कितने ग्रह हैं? तो आठ ग्रह हैं टोटल, सिंपल सा क्वेश्चन है। तेरह नंबर क्वेश्चन, घर्षण हमेशा, घर्षण क्या होता है हमारे लिए? हानिकारक, लाभदायक या फिर ना हानिकारक और ना लाभदायक, या कुछ मामले में हानिकारक तथा कुछ मामले में लाभदायक। तो इसका सही आंसर हो जाएगा डी, कुछ मामले में घर्षण हमारे लिए क्या है, हानिकारक है और कुछ मामले में लाभदायक भी है, ठीक है। उसके बाद चौदह नंबर क्वेश्चन है कि पैराशूट बनाने में किस रेशे का उपयोग किया जाता है? तो पैराशूट जो देखते हैं वो है जो कि नायलॉन से बनता है, ठीक है। उसके बाद पंद्रह नंबर क्वेश्चन, मानव के कानों के लिए श्राव्यता परास कितना है? मानव का जो कान है उसका श्राव्यता परास जो है दो मतलब बीस हर्ट्ज से लेकर के बीस हज़ार हर्ट्ज तक होता है, ठीक है। तो ये ए नंबर जो ऑप्शन है आपका, ये आपका सही हो जाएगा। सेकेंड, हाँ हम लोग देख लेते हैं एक बार क्वेश्चन नंबर हम्म, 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 क्या पूछा था पंद्रह में ही, मानव के कानों के लिए श्राव्यता प्रास, हाँ ठीक है, यही हो जाएगा आपका बीस हर्ट्ज से लेकर के बीस हज़ार हर्ट्ज तक होता है मानव का। अगर यही निम्न सीमा पूछ दे कि मानव के कानों के लिए निम्न श्राव्य प्रास क्या है, तो फिर आपका बीस हर्ट्ज हो जाएगा, और उच्च पूछ दे तो बीस हज़ार हर्ट्ज हो जाएगा। उसके बाद सिक्सटी नंबर, किस यंत्र के उपयोग से भूकंप के तरंगों का रिकॉर्ड किया जाता है? तो इसके लिए जो आपका भूकंप लेखी है, जिसको सिस्मोग्राफ भी कहते हैं, उसका उपयोग किया जाता है, ठीक है। विश्व तापन का प्रमुख कारण, यानी जो धरती गर्म होती जा रही है, इसका सबसे मुख्य कारण क्या है? तो इसका मुख्य कारण है कार्बन डाइऑक्साइड की बढ़ती मात्रा।
उसके बाद 80 नंबर क्वेश्चन में आ जाइए। 80 नंबर क्वेश्चन में पूछा है कि संकटपन्न जाति है प्रजाति, संकटपन्न प्रजाति मतलब कौन सी ऐसी प्रजाति है जो संकट में जा रही है। तो ये जो है अभी के टाइम में आप बाघ देख सकते हैं, बाघ सबसे संकटपन्न जाति है, यानी इसकी संख्या कम होते जा रही है। फिर जंतु कोशिका में क्या अनुपस्थित होता है, तो जंतु कोशिका में आपका कोशिका भित्ति अनुपस्थित होता है, ठीक है। उसके बाद 20 नंबर क्वेश्चन है कि जल के शुद्धिकरण में किस अधातु का उपयोग होता है। तो जल को हम लोग जो अशुद्ध मतलब जो शुद्ध करते हैं उसके लिए हम लोग किस अधातु का प्रयोग करते हैं, तो क्लोरीन होता है, ठीक है। क्लोरीन से हम लोग जल को साफ करते हैं। विश्व के पहले प्रतिजैविक का नाम, तो पहला प्रतिजैविक जो है जिसको हम लोग कहते हैं पेनिसिलिन, ठीक है। प्रतिजैविक का मतलब एंटीबायोटिक, तो एंटीबायोटिक जो सबसे पहले बना था वो पेनिसिलिन बना था। उसके बाद 22 नंबर क्वेश्चन है कि पानी में हाइड्रोजन एवं ऑक्सीजन का अनुपात क्या होता है। तो पानी में हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का अनुपात जो होगा वो आपका 2 और 1 का हो जाएगा, ठीक है। लिखते भी है ना हम लोग एच टू ओ, ठीक है। उसके बाद 23 नंबर क्वेश्चन कि निम्न में से किस जीव में द्विखंडन द्वारा जनन होता है, यानी दो भाग में टूट करके जनन किस में होता है, तो अमीबा में। अमीबा में मैंने आपको भी बताया कि ऐसे अमीबा होता है, इसका केंद्रक होता है, तो ये जब टूटता है तो ये दो भाग में टूट जाता है, दो अलग-अलग भाग में टूट जाता है, फिर ये दो भाग जो है दो अलग-अलग भाग में टूट जाता है और ये भी दो अलग-अलग भाग में टूट जाएगा। फिर इसी तरह इसका दो अलग भाग होगा, इसका दो अलग, इसका दो अलग और इसका भी दो अलग, इसी तरह से ये बढ़ते जाता है। तो ये अमीबा है जिसमें द्विखंडन विधि के द्वारा जनन होता है। 24 नंबर क्वेश्चन है कि द्रव का दबाव गहराई के बढ़ने से क्या होता है। तो द्रव का दबाव अगर गहराई की ओर आप बढ़ते जाइएगा तो वो भी बढ़ता है, ठीक है। जैसे समुद्र के अंदर जितना अंदर जाते जाइएगा, पानी के अंदर जितना अंदर जाते जाइएगा तो उसका दबाव जो है पानी का वो बढ़ते जाएगा। उसके बाद 25 नंबर क्वेश्चन, ईंधन का उसमें मान का मात्रक क्या होता है। तो ईंधन का उसमें मान का मात्रक कील, किलो जूल पर केजी, ठीक है, किलो जूल पर केजी। उसके बाद सबसे इजी क्वेश्चन 26 नंबर, किशोरावस्था की उम्र क्या होती है। तो किशोरावस्था की उम्र जो है आपका 11 से 19 वर्ष तक की उम्र को किशोरावस्था यानी एडोलेसेंस के भी कहते हैं। 27 नंबर, सामान्य नेत्र द्वारा पढ़ने के लिए सर्वाधिक सुविधाजनक दूरी क्या है। सब तो सीधा कह सकते हैं सामान्य नेत्र का स्पष्ट बिंदु या न्यूनतम बिंदु जहाँ तक हम लोग पढ़ सकें, मतलब आप जब बुक को पढ़ते हैं तो अपने आँख से कितने दूर तक रख करके आराम से पढ़ सकते हैं, तो उसके लिए है 25 सेंटीमीटर, ठीक है। न्यूनतम दूरी जो है 25 सेंटीमीटर है। अगर यही चीज़ पूछा जाए कि दूर बिंदु कितना है मानव नेत्र का, यानी एक आदमी कितना दूर तक देख सकता है, तो उसका आंसर जो है आपका अनंत हो जाएगा, ठीक है, अनंत तक आदमी देख सकता है।
उसके बाद ट्वेंटी एट नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं हम लोग। इसमें दिया गया है कि फूलों, फलों एवं सब्जियों को बड़े पैमाने पर उत्पादन कहलाता है। तो फूल फल अगर और सब्जी का अगर आप उत्पादन कर रहे हैं बड़े पैमाने पे तो वो आपका कहलाएगा हॉर्टिकल्चर, ठीक है, ये हॉर्टिकल्चर। उसके बाद ट्वेंटी नाइन नंबर, किस ग्रह को प्रभात का तारा एवं संध्या का तारा कहते हैं? कौन सा ग्रह होता है जो मतलब जो सबसे ज़्यादा चमकता है उसे ही हम लोग प्रभात का तारा, भोर का तारा, ठीक है, कहते हैं हम लोग। तो वो जो है आपका सबसे ज़्यादा चमकने वाला तारा है शुक्र ग्रह, ठीक है। अभी हाल ही में आप लोग देखे होंगे कि चाँद के नीचे आपको ग्रह दिखाई दिया होगा, एक तारा चमकता हुआ, तो वो शुक्र ग्रह ही था। बस ये कुछ आ, कल परसों का ही बात है जिसमें आपने देखा होगा, ठीक है। और कुछ दिनों से बृहस्पति ग्रह और शुक्र ग्रह भी आप लोगों को दिखाई दे रहा है। उसके बाद तीसवा नंबर क्वेश्चन पे है, तीसवा नंबर क्वेश्चन है कि किस आकृति की वस्तु पर तरल घर्षण कम होता है? तो, तो किस तरह का वस्तु, तो जो नौका आकार का होता है, ठीक है, उसमें तरल घर्षण कम होता है। तभी देखिए जैसे सम, नदी है, समुद्र है, उसमें नाव जो बनाया जाता है वो इस शेप का इसीलिए बनाया जाता है ताकि घर्षण कम हो। अगर घर्षण ज़्यादा होगा तो नाव आगे नहीं बढ़ पाएगा। कहने का मतलब अगर हम लोग एक ऐसा फ्लैट सा डाल देते हैं तो घर्षण ज़्यादा हो जाएगा, लेकिन ऐसा बना देने के कारण घर्षण कम हो जाता है। उसके बाद <clears throat> इकतीस नंबर, पदार्थ जो प्राकृतिक प्रक्रिया जैसे जीवाणु के द्वारा अपघटित होती है क्या कहलाती है? तो ये आपका कहलाएगा जैव निम्नीकरणीय, ठीक है, जैव निम्नीकरणीय। उसके बाद बत्तीस नंबर क्वेश्चन है आपका कि ध्वनि की प्रबलता किस कारक पर निर्भर करती है? तो ध्वनि की प्रबलता जो है आपका आयाम पर निर्भर करती है, ठीक है। थर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन कि विपरीत दिशा विपरीत आवेश के बीच क्या प्रतिक्रिया होती है? तो विपरीत आवेश के बीच आकर्षण की प्रतिक्रिया होती है, ठीक है। कहने का मतलब विपरीत आवेश प्लस और माइनस दो तरह का चार्ज होता है, धनात्मक और ऋणात्मक, तो ये दोनों के बीच क्या होता है, आकर्षण होता है, ठीक है। चौंतीस नंबर क्वेश्चन है कि हरित गृह प्रभाव और वैश्विक तापन के लिए मुख्य रूप से उत्तरदायी गैस, ठीक है। तो ग्रीन हाउस इफेक्ट और ग्लोबल वार्मिंग के लिए सबसे ज़्यादा उत्तरदायी गैस जो है वो गैस कौन सा है? तो वो आपका हो जाएगा कार्बन डाइऑक्साइड भी होता है और मीथेन भी होता है, इसीलिए दोनों हो जाएगा। पैंतीस नंबर क्वेश्चन, वह पुस्तक जिसमें सभी संकटपन्न प्रजातियों का रिकॉर्ड रखा जाता है कहलाती है, ठीक है। तो एक बुक है जिसमें जितना भी प्रजाति संकट उत्पन्न हो रहा है, मतलब गायब होते जा रहा है उसको, तो उस बुक को क्या कहते हैं, उस रिकॉर्ड को क्या कहते हैं, तो उसको रेड डाटा कहते हैं, ठीक है। निम्न में कौन सा पदार्थ जीवाश्म ईंधन है? तो जीवाश्म ईंधन बताना है, यानी जिस ईंधन में जीव का अंश है तो वो आपका है कोयला। उसके बाद छत्तीस के सैंतीस नंबर क्वेश्चन है कि कोशिका में कोशिका द्रव्य के बीच खाली संरचना होती है जिसे कहते हैं, तो उसे क्या कहते हैं? कोशिका में जो खाली संरचना होती है तो उसे हम लोग कहते हैं रिक्तिका, ठीक है, सैंतीस नंबर का सी हो जाएगा। उसके बाद कौन सा अधातु कमरे के ताप पर भी वायु के साथ अभिक्रिया <clears throat> करती है, तो वो आपका हो जाएगा श्वेत फास्फोरस, ठीक है, वाइट फास्फोरस। थर्टी नाइन नंबर, किण्वन की प्रक्रिया की खोज किसने की थी? तो किण्वन की प्रक्रिया की खोज जो है आपका लुइस पिशर है ना, लुइस पिशर ने किया है। उसके बाद जब चालक विलयन में विद्युत धारा प्रवाहित की जाती है तब विलयन के रंग में परिवर्तन होता है, यह संकेत करता है, यह किस चीज़ का संकेत करता है? तो ये संकेत करता है विद्युत धारा के रासायनिक प्रभाव का। उसके बाद इकतालीस नंबर क्वेश्चन देखिए, एकदम सबसे प्यारा सा बढ़िया सा क्वेश्चन है कि विश्व में सर्वप्रथम एक भेड़ का क्लोन विकसित किया गया था जिसका नाम था, तो भेड़ का क्लोन जो विकसित किया गया था उसका नाम था डॉली, याद रखिएगा डॉली, ठीक है। अब भेड़ क्लोन का मतलब क्या होता है, एक भेड़ बनाया गया, उस भेड़ से एक और भेड़ बनाया गया, यानी उसी का जस्ट एकदम सेम कॉपी बनाना, ठीक है, उसी को कहते हैं क्लोन बनाना। मान लीजिए हम हैं, हम अमित हैं और मेरा एकदम सेम, एकदम सेम टू सेम कॉपी कोई बना दे, है ना, मतलब बना देगा मतलब मूर्ति जैसा नहीं बनाना है उसको, मेरे जैसा सेम किसी को जन्म, मतलब मेरे जैसा कोई सेम जन्म ले एकदम एग्जैक्ट, तो वही आपका होता है क्लोन। तो चलिए डॉली का क्लोन बन गया। उसके बाद बयालीस नंबर क्वेश्चन, तरल है, तरल क्या है? देखिए कैसा अजीब सा क्वेश्चन है बट बहुत अच्छा क्वेश्चन है। तरल क्या होता है? तो द्रव एवं गैस दोनों। उसके बाद बयालीस नंबर हो गया, तो अब तैंतालीस नंबर की ओर बढ़ते हैं। तैंतालीस नंबर क्वेश्चन है कि विद्युत उपकरणों में लगी आग बुझाने के लिए सबसे अच्छा अग्निशामक है। तो विद्युत उपकरण यानी कि बिजली का त-, जो तार है उसमें लग गया आग, तो आप कैसे बुझाइएगा? तो पानी लेकर के कभी मत जाइएगा, जाना है आपको लेकर के कार्बन डाइऑक्साइड गैस, ठीक है। तो जो आपका ये क्या फायर वाला जो होता है ना, फायर एक्सटिंग्विशर, ठीक है, वो आग बुझाने वाला जो रहता है छोटा सा हाथ में, उसमें कार्बन डाइऑक्साइड ही रहता है। उसके बाद लकड़ों, अच्छा लकड़ों नहीं लिखा हुआ है, लड़कों के गले के सामने उभरा हुआ भाग कहलाता है। तो गले के सामने जो ये उभरा हुआ भाग होता है उसको क्या कहते हैं? उसको एडम्स एप्पल भी कहते हैं या हिंदी में कंठमणि, ठीक है, निकस्टोन, कंठमणि जो कह दीजिए। तो यही होता है कभी-कभी मिस्टेक कि लड़कों का लकड़ों हो जाता है और लड़की का लकड़ी भी हो जाता है ना, ठीक है। चलिए उसके बाद 45 नंबर क्वेश्चन, श्वेत प्रकाश में कितने रंग होते हैं? तो श्वेत प्रकाश में कितने रंग होते हैं? तो श्वेत प्रकाश में आपका जो रंग होता है वो होता है 7। अब ये आप लोगों को कैसे याद रखना है, कौन-कौन सा रंग होता है, इसका मैं आप लोगों को बहुत ही छोटा सा प्यारा सा अच्छा सा ट्रिक बता देता हूँ। जैसे देखिए ये जो है आपका प्रिज्म है, ठीक है, प्रिज्म में पड़ गया श्वेत प्रकाश, तो ये इधर विभाजित होकर के 7 रंग में बनती है, 1 2 3 4 5 6 7। अब याद करने का तरीका तो होता है विबग्योर, वी आई बी, विब जी वाई ओ आर, विबग्योर, ठीक है। यानी आर से रेड, ओ से ऑरेंज, वाई से येलो, जी से ग्रीन, बी से ब्लू, आई से इंडिगो, भी से वॉयलेट। तो ये तरीका से याद रखिए तो आपको पता चल, तो आपको याद हो जाएगा कि इंद्रधनुष में सात रंग होते हैं, कौन-कौन से रंग होते हैं, ठीक है, और क्या पैटर्न पे होता है, किस तरह से होता है, तो ये भी याद रहेगा। तो इसको याद कर लीजिए। चलिए अब हम लोग देखते हैं छियालीस नंबर, एक स्थान पर एक ही प्रकार की बड़ी मात्रा में उगाए गए पौधों को क्या कहते हैं? तो एक ही स्थान पे खूब सारा एक ही तरह का पौधा अगर हम उगा दें तो वो कहलाएगा मेरा क्या? खेती, ठीक है। कौन-कौन लोग खेती करते हैं, किन-किन के घर में खेती होता है? एक मिनट, खेती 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 नहीं कहेंगे इसको हम, इसको फसल कहेंगे ना। हाँ, फसल एक ही प्रकार का बड़ी मात्रा में उगाया गया पौधा का बात कर रहा है तो वो फसल कहलाता है, ठीक है। मान लीजिए हम घर में चार गो मकई उगा लिए तो वो फसल नहीं कहलाएगा। खूब बड़ा ज़मीन है, चार पाँच छः कट्ठा एकदम बीघा में उतना में पूरा मकई लगा दिए तो वो मेरा फसल कहलाएगा, ठीक है। सैंतालीस नंबर, खगोलीय पिंड के बीच की दूरी को किस इकाई में मापा जाता है? तो खगोलीय पिंड के बीच की दूरी यानी यहाँ मान लीजिए सूरज है और यहाँ पृथ्वी है, तो ये दोनों के बीच की दूरी को हम किससे नापेंगे? तो प्रकाश वर्ष से मापेंगे, ठीक है, लाइट ईयर। उसके बाद अड़तालीस नंबर, घर्षण चिकने सतह की अपेक्षा रुकड़े सतह पर क्या होती है? तो कम होगी या अधिक होगी? तो जाहिर सी बात है अधिक होगी, है ना। अगर रुखड़ा सतह होता है तो वहाँ पे घर्षण अधिक होता है, मतलब रुखड़ा सतह है, ये एकदम रफ है, तो इस पे जो है क्या होता है, आप मतलब रगड़ाता ज़्यादा नहीं है। कहने का मतलब है कि एक प्लेन रोड है, प्लेन रोड में जब गाड़ी ब्रेक मारेगा तो गाड़ी एकदम ससरते हुए आगे जा कर के रुकेगा, है ना। तो ये हो गया चिकना सतह, तो घर्षण कम था। अब ये रुखड़ा सतह, यहाँ पे ब्रेक मारेगा गड्ढा गुड्डा में तो भड़ाम भड़ीम भड़ाम करके गाड़ी जो है उसका रुक जाएगा, ठीक है, तुरंत रुक ही जाएगा। तो ये हो गया रुखड़ा सतह। तो यहाँ पे रुखड़ा सतह में घर्षण जो क्या है अधिक हो जाता है। उसके बाद उनचास नंबर क्वेश्चन, निम्न में कौन प्राकृतिक बहुलक है? तो प्राकृतिक बहुलक जो है आपका वो है सॉरी सेलुलोस, है ना। बोलने जा रहे थे, बोलने में सोचे सोच छोड़ देते, ठीक है, कुकर का सीटी बज गया मुंह से अलग। चलिए फिफ्टी नंबर क्वेश्चन, जो ध्वनि सुनने में अप्रिय लगती है उसे कहते हैं, क्या कहते हैं? शोर, है ना। जो ध्वनि एकदम सुनने में बेकार लगता है, एकदम अप्रिय मतलब अच्छा ना लगना। अब वही कोई म्यूज़िक अच्छा से बजाएगा तो अच्छा लगता है, और वही कोई हल्ला करेगा खूब ज़ोर से, गाड़ी का हॉर्न पे पूँ पूँ पा, तो वो क्या कहलाता है? वो शोर कहलाता है, ठीक है। तो आपका फिफ्टी क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। क्वेश्चन तो ईजी है, तो आप लोग कमेंट करके बताइए फटाक से कि कितना क्वेश्चन आप लोग सही किए हैं। उसके बाद जो हम लोगों का model paper बचा हुआ है उसको कंप्लीट करेंगे। एग्जाम का तैयारी कीजिए बढ़िया से, ठीक है, और मार्क्स बढ़िया लाइए। चलिए फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।